बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय तीन, रेशों से वस्त्र तक। बच्चों, इस पाठ के पिछले भाग में हमने समझा था कि किस तरह से हम जांतव्य रेशे, ऊन और रेशम को तैयार करते हैं, किस तरह से इन्हें जंतुओं से प्राप्त किया जाता है और संसाधित करके इन रेशों से वस्त्र बनाए जाते हैं। तो बच्चों, हमने पिछले भाग में इस अध्याय को कंप्लीट कर लिया था और इस भाग में हम करेंगे इस पाठ के अभ्यास प्रश्न जो कि हमारी पाठ्य पुस्तिका में दिए गए हैं। तो जल्दी से अपनी कॉपी और पेन लेकर तैयार हो जाइए। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, संभवतः आपने नर्सरी कक्षा में निम्नलिखित पंक्तियाँ पढ़ी होगी। बच्चों, जब हम छोटी क्लास में थे तो हमने वहाँ पर एक पोएम पढ़ी थी। कौन सी थी? Baa baa black sheep have you any wool, yes sir yes sir three bags full. आगे दिया है, Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. तो हमें यहाँ पर इन पंक्तियों को पढ़कर आगे जो हमें प्रश्न दिए हैं उनका उत्तर बताना है। प्रश्न दिया है बच्चों हमें यहाँ पर कि ब्लैक शीप, काली भेड़ के किन भागों में ऊन होती है? तो किससे प्राप्त करते हैं हम ऊन? जो काली भेड़ होती है इसके शरीर के जो बाल होते हैं उनसे हमें ऊन प्राप्त होती है। दूसरा प्रश्न है, मैम ने लेम के सफेद रोमों का क्या तात्पर्य है? तो बच्चों जो लैम्ब होता है उसके सफेद रोमों से यहाँ पर क्या तात्पर्य है कि इसके शरीर पर जो सफेद बाल हैं उन्हें हम क्या कह रहे हैं? सफेद रोम कह रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, रेशम कीट, अ है कैटरपिलर, ब है लार्वा, सही विकल्प चुनिए। तो रेशम के कीट के अंदर बच्चों कैटरपिलर और लार्वा दोनों ही अवस्थाएं होती है। तो यहाँ पर हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? ग, जिसमें क्या दिया है? अ और ब, ये सही विकल्प हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किससे ऊन प्राप्त नहीं होती है? विकल्प दिए गए हैं यहाँ पर याक, ऊंट, बकरी, घने बालों वाला कुत्ता। तो हमने पढ़ा था कि याक, ऊंट और बकरी के द्वारा ऊन प्राप्त की जाती है, लेकिन जो घने बालों वाला कुत्ता होता है इससे ऊन प्राप्त नहीं होती है। तो सही विकल्प क्या हो जाएगा? घने बालों वाला कुत्ता। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों का क्या अर्थ है? यहाँ पर हमें शब्द दिया गया है पालन। तो पालन का क्या अर्थ होता है? पालन का मतलब है किसी की देखभाल करना, उसके पोषण का ध्यान रखना। तो क्या लिख सकते हैं हम यहाँ पर कि पालन का अर्थ होता है किसी की देखभाल करना, उसे बड़ा करना और उसके पोषण का ध्यान रखना। नेक्स्ट दिया है उनकी कटाई। तो उनकी कटाई किस तरह से होती है? जो भेड़ों के ऊपर घने बाल आ जाते हैं उन्हें त्वचा की पतली परत के साथ में अलग कर लिया जाता है, इसे क्या कहते हैं? उनकी कटाई कहते हैं। तो क्या लिखेंगे हम कि भेड़ के बालों को त्वचा की पतली परत के साथ उतार लिया जाता है, इसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं? उनकी कटाई कहते हैं। नेक्स्ट दिया है रेशम कीट पालन। तो रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम के कीटों को पालना क्या कहलाता है? रेशम कीट पालन कहलाता है। तो लिख सकते हैं हम कि रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम के कीटों को पालना रेशम कीट पालन कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, ऊन के संसाधन के विभिन्न चरणों के क्रम में कुछ चरण नीचे दिए गए हैं, शेष चरणों को उनके सही क्रम में लिखिए। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि जब उनको संसाधित किया जाता है तो अलग-अलग चरण उसमें काम में लिए जाते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, उनकी कटाई करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप क्या था, अभी मार्जन। क्या किया जाएगा, इस ऊन को साफ किया जाएगा, तो इसे कहते हैं अभी मार्जन। नेक्स्ट हो जाएगा इसमें छटाई, और छटाई के बाद में हम क्या करेंगे, जो छोटे फूले फूले रेशे हैं उनको अलग करते हैं, यानी कि नेक्स्ट स्टेप होता है बर की छटाई। तो छटाई के बाद में हम क्या करेंगे, बर की छटाई करेंगे, और उसके बाद में हम क्या करेंगे, इन्हें हम फैक्ट्रियों में भेज देते हैं और वहाँ पर क्या किया जाता है, इन रेशों को रंग प्रदान किया जाता है, यानी कि नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा यहाँ पर रंगाई। और उसके बाद में आ जाएगा बच्चों जो लास्ट स्टेप है वो क्या कहलाता है, रीलिंग कहलाता है। इसमें क्या किया जाता है, धागों को सीधा करके लपेटा जाता है, तो यह प्रक्रिया रीलिंग कहलाती है। तो स्टेप अगर हम देखें तो सबसे पहला क्या होगा, उनकी कटाई, फिर अभिमार्जन, फिर छटाई, उसके बाद में बर की छटाई, और फिर क्या करते हैं, रंगाई और रीलिंग का कार्य किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेशम कीट के जीवन चक्र की उन दो अवस्थाओं के चित्र बनाइए जो प्रत्यक्ष रूप से रेशम के उत्पादन से संबंधित है। तो बच्चों जो कैटरपिलर होता है ये क्या करता है, एक विशेष तरल स्रावित करता है और उसे अपने चारों ओर लपेट लेता है, जिससे क्या बन जाता है, कोकून का निर्माण होता है, और इस कोकून से ही क्या किया जाता है, रेशम के रेशों को प्राप्त किया जाता है। तो ये जो अवस्थाएं हैं ये रेशम कीट के जीवन चक्र की वे अवस्थाएं हैं जो रेशम उत्पादन से सीधे संबंधित होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से दो शब्द रेशम उत्पादन से संबंधित है। यहाँ पर हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, रेशम कीट पालन, पुष्प कृषि, शहतूत कृषि, मधुमक्खी पालन और वन वर्धन। यहाँ पर हमें कुछ संकेत भी दिए गए हैं कि पहले हमें बताना है कि रेशम उत्पादन में शहतूत की पत्तियों की खेती और रेशम कीटों को पालना सम्मिलित है। तो यहाँ पर कौन सा शब्द इससे सम्मिलित हो सकता है, ये जो रेशम कीट पालन है ये इससे संबंधित हो जाएगा। नेक्स्ट दिया है शहतूत का वैज्ञानिक नाम मॉरस एल्बा है। तो शहतूत से संबंधित कौन सा शब्द है यहाँ पर, शहतूत कृषि। तो पहले का उत्तर हो जाएगा रेशम कीट पालन और दूसरे का हो जाएगा शहतूत कृषि। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कॉलम ए में दिए शब्दों का कॉलम बी में दिए गए वाक्यों से मिलान कीजिए। तो यहाँ पर हमें कॉलम ए और कॉलम बी में कुछ शब्द और वाक्य दिए गए हैं जिनका हमें मिलान करना है। तो पहला हमें दिया है कॉलम ए में अभिमार्जन। तो अभिमार्जन क्या होता है, काटी गई ऊन की सफाई क्या कहलाती है, अभिमार्जन कहलाती है। नेक्स्ट है शहतूत की पत्तियां। तो शहतूत की पत्तियां क्या है, रेशम कीट का भोजन है। नेक्स्ट दिया है हमें याक। तो याक क्या है, एक ऊन देने वाला जंतु है। और नेक्स्ट दिया है कोकून। कोकून क्या करता है, कोकून रेशम फाइबर उत्पन्न करता है। तो इस तरह से हमारा ये मिलान वाला प्रश्न कंप्लीट हो गया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, इस पाठ पर आधारित एक वर्ग पहेली दी गई है। रिक्त स्थानों को उन अक्षरों से भरने के लिए संकेतों का उपयोग करिए जो अक्षर को पूरा करते हैं। तो यहाँ पर हमें एक वर्ग पहेली दी है और इसे भरने के लिए कुछ संकेत दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम भरते हैं यहाँ पर सीधे जो हमें भरना है। तो इसमें हमें दिया है दो नंबर पर भरना है कार्तिक ऊन को अच्छी तरह से धोने का प्रक्रम क्या कहलाता है? ये कहलाता है अभिमार्जन। तो यहाँ पर हम दो नंबर में क्या लिखेंगे? ये हो जाएगा अ भी, और ये प्रक्रिया क्या कहलाती है? अभिमार्जन कहलाती है। तो ये हो गया हमारा अभिमार्जन। नेक्स्ट हमें दिया है यहाँ पर एक प्रकार का जांतव रेशा। तो एक प्रकार का जांतव रेशा, जांतव रेशे कौन कौन से पढ़े हमने? ऊन और रेशम। तो यहाँ पर हमें तीन नंबर में भरना है, तो हमें यहाँ पर तीन शब्दों वाला रेशा भरना है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? ये हो जाएगा रे, श और म। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला हमें दिया है छह नंबर पर लंबी धागे जैसी संरचना जिससे बुनकर वस्त्र बनाते हैं। तो बच्चों किससे बनाते हैं हम वस्त्र? रेशों से बनाते हैं। तो यहाँ छह नंबर पर क्या आ जाएगा? यहाँ आ जाएगा रे और शा आ जाएगा। चलिए ये हमारा सीधे जो हमें कॉलम भरने थे वो कंप्लीट हो गए। अब देखते हैं हम ऊपर से नीचे की ओर। तो इसमें एक नंबर पर भरना है हमें, इससे बुने वस्त्र शरीर को गर्म रखते हैं। तो बच्चों शरीर को गर्म कौन से रेशे रखते हैं? ऊन। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? यहाँ हमने ऊ तो न तो लिखा हुआ है और यहाँ पर आ जाएगा ऊ न। नेक्स्ट है इसकी पत्तियों को रेशम कीट खाते हैं। तो रेशम कीट कौन से वृक्ष की पत्तियों को खाते हैं? शहतूत की पत्तियों को। तो यहाँ पर हमें चार नंबर में भर देना है, श हमने लिखा हुआ है और अब यहाँ पर आ जाएगा श है तूत। तो ये जो कॉलम है ये कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट है रेशम कीट के अंडे से निकलते हैं। तो रेशम कीट के अंडे से क्या निकलते हैं? कैटरपिलर निकलते हैं। तो यहाँ पर पांच नंबर में हम भर देंगे, यहाँ पर आ जाएगा कैटर पी ल और र। तो इस तरह से हमारी ये जो वर्ग पहेली है ये कंप्लीट हो जाएगी। बच्चों इसी के साथ साथ हमारे अभ्यास प्रश्न भी यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। मुझे उम्मीद है कि इन अभ्यास प्रश्नों को आपने अच्छे से समझा होगा और अपनी कॉपी में नोट भी कर लिया होगा। तो मिलेंगे हम अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।